वो बाबुजी बोल के गए है ति कभी विगा कोई चीज की भी जरूरत पड़ेगी तो आप बेसक हमारे को कॉंटेक्ट कीजिए नमस्कार आप देख रहें नमस्कार सिटी आज हम मौझूद है रुटगी के चाओं मंडी के कुष्ट आसरम में जहाँ पर दा नेशनल हेल्पिंग हैंड समासेवी संस्था जो की अपने समासेवी कारियों से काफ जानी जाती है और काफी बढ़ चड़कर समासेवी कारियों म पर उन लोगों ने अपने जन्मौत सब को एक कुष्ट आसरम में मनाया जो कि आपको तस्वीरों में दिखाएंगे हैं किस तरीके से मना उन्हों ने कुष्ट आसरम में यहाँ पर रहने वाले लोगों को कमबल बाट कर जैसा कि सरदी का टाइम है और उन लोगों ने समझा कि इन लोगों की क्या मजबूरी है मजबूरी को समझते हूं लोगों ने यहाँ पर आज कंबल बाटने का कारे करम रखा आए अंदर लेकर चलते हैं आपको दिखाते हैं तस्वीरों में किस पर कारे कारे करम चला और यहाँ पर कुछ पुलिस परशासन से भी जो लोग आये उन्होंने भी शही पर अपनाया पर उनसे भी आपकी बात करें और star के पदादिकारी यह और कि चले आज का यहाँ आपके कुछ ट्रासरítम में यह कारे करम रहा बढ़िया कम्बल वित्रित हुआ और वड़िया कारे कश करता बढ़िया करना चाहिए और सवाक्षिवस में जूनना चाहिए बढ़िया श्रवा तो क्या इस का आश्रम में कंबल की जरूरत थी जो वो लोग आज बात कर गए हैं तो उस संस्ता के लिए आप कुछ कहना चाहेंगे बढ़िया धन्यवाद है सब जितना भी आयत है सब उसका धन्यवाद करते हैं दिल से आप क्या कहना चाहिए बस ठीक है जैसे आज आज आपको कंबल मिले कंबल बाटे गए उस संस्ता के लिए कुछ तो कहना चाहिए उनका तो बहुत-बहुत सुक्रिया बोल रहा हूं धन्यवाद तो आगे ऐसा काम क परते रहे हमारे आश्रम के लिए यहां इस आश्रम में के सचमुच उन कंबलों की जरूरत थी है और अगर ऐसे ही कारिये कोई चीज की जरूरत हो तो क्या वो लोग कहकर गए कि अगर इस आश्रम में किसी भी चीज की जरूरत हो तो आप उनसे संपर्क करें हाजी वह काम करते हुए देखे कि समाजिक इस तरह पर काम कर रहा हैं जी वह सरानी है और सरकार को भी इसकी सराना करने चाहिए और कोसान देना चाहिए ताकि यह इसी प्रकार आगे कारे करता रहे है उसमें पुलिस का कितना सायोग है बहुत अच्छा सही हो गया और हमें बड़ी खु लोग वह से मिलती है इस संस्था से कभी यही आदे से किलना समुप जब्यान हो और मानने रुक्तमंत्री जी का भी तो इस पर क्या गेंगे सर क्या पी लिख करेंगे हम लोग भी इसी अधिकारी कारे कर रहे हैं नसीग लोग थाम के लिए वह यह भी सेम वही काम कर रहे है सबसे पहले तो मैं सभी अप्राइब कर रहे हैं तो सरानी है अच्छा एक मैसिज जाता है जनता को कि दिखावा नहीं कर रही है और अन्दूनी रूप से जो काम कर रही है अच्छा है सर सबसे पहले तो मैं सभी अपनी टीम के हर मेंबर हर जितने भी हमारे साथ ही हूं सबको धन्यवाद देना चाहता हूं क्यूंकि आज दो वर्स पूरे हो चुके हैं और हमें बहुत ही खुसी हो रही है कि हमारे साथ जुडने वाले लोग काफी जिनके मनों से अपने दिलो से कारिये करते हैं हमारे साथ उनका सहयोग रहता है और मैं उम्मीद करता हूं आगे चलके भी बहुत सहयोग मिलता रहेगा और रही बात यहां प्रोग्राम करने की हम इस तरह के प्रोग्राम हमेशा से करते आए हैं और इंशाल लागे भी करते रहेंगे लगबग मेरे ख् लेवा करते रहेंगे नसे को लेकर हमारी मीटिंग है रूड की हो गया और इधर हर्द्वार साइड हो गया मतलब लगब काफी एरिये में हम जागरुकता अभियान चला चुके सर बहुत अच्छा लग रहा है और सबसे अच्छी बात यह है कि यहां के जो आश्रम के लोग है उन लोगों ने भी सपोर्ट किया और उन लोगों ने पहले से ही बता दिया था कि इतना मतलब इतना अतना कंबल लएगा जैसे काउंट हुआ था तो बस यही है कि आगे हम कर रहे हैं और आगे इंशालला करते रहेंगे और हमारी अध्यक जी जो हैं उनका सहाया सहात रहा और हम लोग का टीम बराबर अच्छी रही तो हम लोग करते रहेंगे यहां पर कोई सभी लोग महमान हैं यहां पर और हम लोग इस बारे में समानी समझते हैं अपने आपको कि इन लोगों ने हमें बलाया मैं संसा के सहाथ काफ़े दिनों से जोड़ा हुआ हूँ और इनके काम देखकर खुशी होती है सबसे बड़ी बाती है कि यह बिना किसी पहरी साहता या स्रकारी साहता के इनकामों को पूरी तरीके से कर रहे हैं और बहुत अच्छे डंग से कर रहे हैं आप लोगोंको शियुष हमसे ज्यादा मालूम होता है कि इससे पहले के जो बीका का काम कर चुके हैं चाहे वो लोगों को फिर हेलमेट माटना रहा हो या फिर रख्तदान का हमारे रहा हो ब्लड बैंक में हम लोग ब्लड पहुंचा देते हैं तो वह शीविल लगा कि जो इन लोगों ने इतने काम किये हैं वह बहुत अच्छी बात है और आज अपने साथ इस्ताबना दिवस पर जो इन्हों ने ये आज ये खुश्ट आश्रम में आके कंबल बाटे हैं तो मैं समझता हूं इसका शैदिन लोगों के दौाएं जो हमें और आगे लेके जाएंगी इन लोगों के जितनी तारीफ की जाए उतनी कम है सबसे अच्छी बात है कि लोग साइलेंट वर्कर्स हैं इतना शहर में लोगों को पता भी नहीं चल पादा जितना कामी लोग बिना किसी को कहे कर लेते हैं और मैं धन्यवाद आप मीडिया का भी देना चाहूंगा जो इन लोगों के अफशक्ता हो हम लोग सब मिलके इन लोगों के सहयोग से यह सब कारे कर सकें